Hello friends, welcome to Yadnya Investment Academy. Good morning. aaj ki taaza khabar में आपका स्वागत है। सबसे पहले ग्लोबल न्यूज़ जैसे स्टार्ट करते हैं, फिर कुछ India specific and stock specific news start करने से पहले बता रहा हूं कि फिर से आज एक छोटा सा Knowledge Section है, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और लाइक और शेयर्स करना ज़रूर मत भूलिएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो। आ, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ग्लोबल न्यूज़ से। तो फ्राइडे को मार्केट्स, यूएस मार्केट्स थोड़ा ग्रीन में रही, तो वहाँ पर क्या चल रहा है बेसिकली, ठीक है ना। तो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एक इंटरेस्टिंग मैंने आर्टिकल पढ़ा, उसका एक स्टेटमेंट बताता हूँ कि उन्होंने <laughs> क्या मतलब बताया कि markets are understandably confused but the underlying economic circumstances which are the actual data series being released like the jobs report just continue to affirm two things: strong employment growth and the economy is not anywhere near recession. ठीक है, तो बेसिकली वहाँ क्या चल रहा है कि जब भी इकोनॉमी रिलेटेड कुछ ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ आती है, क्या हुआ फ्राइडे को एक न्यूज़ आई कि वीकर जॉब जॉब मतलब जॉब मार्केट अच्छी रही, जितना एक्सपेक्टेशन था उससे ज़्यादा जॉब्स क्रिएट हुए, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या हुआ है कि मतलब लोगों को ये लगता है कि यार जॉब मार्केट अच्छा है तो मतलब इकोनॉमी अच्छी कर रही है, इकोनॉमी अच्छी कर रही है तो मतलब क्या है उसका कि उसका मतलब जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ कि इकोनॉमी अच्छी कर रही है तो वहाँ पर थोड़ा इस चीज़ को अच्छा नहीं मानते क्योंकि इसका मतलब इंटरेस्ट रेट्स गिरेंगे नहीं। भाई यूएस फेड इंटरेस्ट रेट कब गिराएगा? उनको लगेगा कि यार इंटरेस्ट रेट्स हाई हैं, इसका इम्पैक्ट इकोनॉमी को हो रहा है, इकोनॉमी जो है हमारी अच्छी नहीं करेगी क्योंकि हाई इंटरेस्ट रेट्स है। हाई इंटरेस्ट रेट्स का क्या मतलब होता है कि भाई लोन महंगा मिल रहा है, लोन महंगा मिलेगा कंपनीज का जो है डेट कॉस्ट बढ़ जाएगा, डेट कॉस्ट बढ़ जाएगा तो ऑब्वियसली वो ग्रो नहीं कर पाएंगे, केपेक्स नहीं कर पाएंगे, सब चीज़ें होती है, प्रॉफिट कम होगा। तो इसकी वजह से इकोनॉमी इतनी फास्ट ग्रो नहीं करेगी भाई, ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन नहीं होगी। बट एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हो रही है, इकोनॉमी अच्छा कर रही है, तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पे जो ओवरऑल मार्केट अच्छा, मार्केट थोड़ा सा एक्सपेक्ट करिए कि अच्छा ना करे ताकि इंटरेस्ट रेट गिरे। तो अब इसी तरह से मतलब थोड़े से वो आ रहे हैं कि इंटरेस्ट रेट्स कट्स जो हैं वो थोड़े से और डिले हो सकते हैं, ठीक है। और वो थोड़ा सा इंडिकेटर इंडिकेशन जो है कुछ कुछ स्पीचेस में भी आ रही हैं और हमें और ज़्यादा अच्छा सा पता चलेगा। अभी सीपीआई के नंबर्स भी आएंगे वहाँ पे आई थिंक ट्वेल्थ को, थर्सडे को, ठीक है। और इनके नोट्स भी आएंगे यूएस फेड के, आ, जो मीटिंग लास्ट मीटिंग हुई है उसके। तो उन सारी चीज़ों से भी थोड़ा सा और आइडिया लगेगा कि भाई यूएस फेड क्या सोच रहा है और ओवरऑल इन्फ्लेशन नंबर्स क्या बोल रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें चल रही है, इसकी वजह से वहाँ पर क्या हो रहा है कि ट्रेजरी यील्ड जो है वो एक वापस 4.3 प्लस चली गई है, ठीक है। तो मतलब एक्सपेक्टेशन थोड़ा सा मार्केट को ये हो गया है कि भाई इंटरेस्ट रेट जो है थोड़ा और टाइम के बाद नीचे गिरेंगे, ठीक है। दूसरा ये हो रहा है, इस, इसका एक नुकसान जो हो रहा है वो हो रहा है क्रूड ऑयल की वजह से। अब क्रूड ऑयल में क्या हो रहा है कि क्रूड ऑयल 91 हो गया है ऑलमोस्ट। उसका रीज़न क्या है, एक तो भाई ऑब्वियसली मिडल ईस्ट में टेंशन तो हो ही रही हैं, किसी ने कभी किसी के ऊपर बम फोड़ दिया, किसी ने कुछ फोड़ दिया, तो वहाँ पर वो चीज़ें चल ही रही हैं, तो उसका वजह से एक टेंशन है। दूसरा ये है कि एक प्रोडक्शन कट्स कर रही है, ठीक है, वेरियस ये सब ओपेक नेशंस। थर्ड जो है ये अब इकोनॉमी अच्छा कर रही है, यूएस की इकोनॉमी अच्छा आ रहा है, चाइना की इकोनॉमी में भी थोड़ा सा कुछ पॉजिटिविटी आई है, मतलब जो मैंने आपको लास्ट टाइम भी थर्सडे को जो मैंने वीडियो बनाया था, तो ये सारी चीज़ों की वजह से लग रहा है कि भाई ऑयल डिमांड बढ़ेगी, तो, तो डिमांड भी अगर अच्छी है, सप्लाई भी कम हो रही है और थोड़ा सा टेंशन भी है मिडल ईस्ट में, तो उसकी वजह से सप्लाई में और इम्पैक्ट आ सकता है। तो ये सारी वजह से ऑयल जो है वापस बढ़ने लग गया और 91 चला गया, which is not definitely not good for it. ठीक है, तो ये मेजरली चीज़ें जो है ओवरऑल रही और इसका थोड़ा बहुत इम्पैक्ट, स्पेशली ऑयल का इम्पैक्ट जो है मुझे ऐसा लगता है इंडियन मार्केट पे और इन्फ्लेशन पे रहने ही रहेगा ही थोड़ा बहुत, और एक नेगेटिव इम्पैक्ट, और ये होपफुली शॉर्ट टर्म है, that's what people are expecting, but इसका थोड़ा एक शॉर्ट टर्म इम्पैक्ट जो है वो रह सकता है हमारे क्यू वन आगे चीज़ों पे। ठीक है, अगर हम कुछ कंपनी स्पेसिफिक बात करें तो आम, सबसे बड़ी न्यूज़ जो आई है वो विप्रो से आई है कि वहाँ के एमडी और सीईओ मिस्टर थियरी देलापोर्ते जो है उन्होंने रिज़ाइन कर दिया है। एंड एक श्रीनिवासा, श्रीनिवास पलई, पलिया जो कि उनके शायद अमेरिकाज के हेड थे, he has taken over as a CEO and MD. ठीक है, तो डेफिनेटली एक top management has been an issue. ठीक है, फॉर विप्रो बहुत ज़्यादा चर्न टॉप मैनेजमेंट में विप्रो में रहा है और उसका इम्पैक्ट जो है वो स्टॉक पे भी थोड़ा बहुत दिखा है। Vodafone Idea का आया कि टेलीकॉम ने ऑपरेटर ने अप्रूवल रिसीव कर लिया है board of director for fund raising of 2075 crore from Oriana investment, जो कि एक आदित्य बिरला, तो एक थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट रेज कर रहे हैं from promoter group also, so that is a थोड़ा सा गुड एक पॉजिटिव साइन है। टाइटन का क्यू फोर रिजल्ट्स मतलब अपडेट्स आए हैं कुछ, रेवेन्यू 17% का growth, jewellery demand majorly jewellery 19% का ग्रोथ जो है ईयर ऑन ईयर एक्सपेक्टेड है। ठीक है, और ऑब्वियसली नाइन मतलब ज्वेलरी इज मेजरली 90% जो है वो ज्वेलरी का ही उनका रेवेन्यू आता है। तो of course Titan has always been मतलब कंसिस्टेंटली आई थिंक वो कुछ बता रहे थे कि 13 क्वार्टर्स लगातार क्यू ऑन क्यू पॉजिटिव प्रॉफ मतलब उनका जो है ग्रोथ रहा है, ग्रोथ रेट्स रहे हैं लगातार कुछ 13 क्वार्टर्स, मतलब लास्ट तीन साढ़े तीन सवा तीन साल से लगातार जो है वो ग्रोथ दिया है स्टॉक ने, और वो स्टॉक प्राइस में दिख भी रहा है आई एम श्योर। ठीक है, और मॉडल पोर्टफोलियो का पार्ट भी है तो थोड़ा सा यहाँ पर मार्केटिंग भी कर देता हूँ काफ़ी टाइम से। I think it's one of the stock growth portfolio में शायद 2019 से हमारे पास ये पोर्टफोलियो में है। बाकी कुछ काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग जो न्यूज़ आई और Adani की आई और बहुत इंटरेस्टिंग है, थोड़ा सा ध्यान से सुनना ये, ठीक है ना। तो एक तो है कि Adani overall group has said कि भाई वो 2.3 लाख करोड़, 2.3 लाख करोड़ रुपीस जो है वो 2030 तक इन्वेस्ट करने वाले हैं इन renewable energy बिजनेस। अब उसमें उन्होंने कहा कि renewable energy production as well और manufacturing of solar cells and wind turbines as well. ठीक है, तो अब इसमें भी थोड़ा सा ब्रेकअप मैं बता देता हूँ आपको। तो उसमें से दे आर सेइंग कि भाई हम जो है 1.5 लाख करोड़ जो है वो जनरेट कैपेसिटी जो है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में फ्रॉम सोलर एंड विंड में करेंगे, ठीक है। तो उसमें से क्या है, उनका एक खावड़ा, एक गुजरात कच्छ में they are setting up a plant which is going to be the biggest plant, ठीक है, in the world, in in India sorry, ठीक है। तो वो आ, अभी जो है उसमें कुछ आई थिंक टू गीगावाट की कैपेसिटी है, उसकी थर्टी गीगावाट की कैपेसिटी उनका प्लान है बाय टू थाउजेंड थर्टी, ठीक है। दो से वो तीस गीगावाट की कैपेसिटी हो जाएगी। तो एक बहुत बड़ा प्लांट जो है वो कच्छ में they are setting it up, ठीक है। तो वो दे आर सेइंग कि भाई वहाँ पर हमारा डेढ़ लाख करोड़ रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट वहाँ होगा अगले छः सात साल में। फिर पचास हज़ार करोड़ का उन्होंने कहा कि भाई हम दूसरी जगह पे भी इंडिया में और भी जगह सेटअप करेंगे तो वहाँ पर सिक्स सेवन गीगावाट की इलेक्ट्रिसिटी हमारी और प्रोड्यूस हम कर सकते हैं। उनका टो, टोटल टारगेट फोर्टी फाइव पे है, वो टेन पे है अभी, राइट। तो आपको ये समझा रहा हूँ मैं, ठीक है। तो overall this is how they are planning कि थर्टी तो वहीं से आ जाएगा, दो से थर्टी तो वो हो जाएगा, तो ट्वेंटी एट तो वहीं से आ जाएगा, और सिक्स टू सेवन और जो है वो बाकी जगह से आएगा, पचास हज़ार करोड़ तो दो लाख करोड़ ये हो गया, ठीक है। अब टू पॉइंट थ्री लाख करोड़ का है, थर्टी थाउजेंड करोड़ उन्होंने कहा है कि हम अभी जो अपनी सोलर सेल और विंड टर्बाइन मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है, मुंद्रा में उनकी एक सोलर सेल बना रहे हैं और विंड के टर्बाइंस बना रहे हैं, ठीक है। This fall this is not, अच्छा ये जो सारा थारा था सारा था सॉरी सोलर एनर्जी और विंड पावर, वो Adani ग्रीन के अंडर है। और जो ये सोलर सेल और विंड टर्बाइन मैन्युफैक्चरिंग है, सोलर सेल की मैन्युफैक्चरिंग, ये इनकी Adani एंटरप्राइज के अंडर है, जो कि उनकी एक सब्सिडरी है Adani न्यू इंडस्ट्रीज लिमिटेड, ठीक है। तो उसके अंडर है, तो उसमें भी तीस हजार crore they are planning to invest. तो they are saying that in it कि भाई हमने ऑलरेडी वेफर्स और ingots of solar power cell, जो सोलर पावर मतलब सोलर पैनल्स होते हैं उसके वेफर्स और इनगॉट्स तो बनाने शुरू कर दिए, ठीक है। तो वो कहते हैं कि भाई हमने पॉलीसिलिकॉन हम खरीदते हैं और उसको हम वेफर्स में और इनगॉट्स में हमने ऑलरेडी बनाना शुरू कर दिया है। और आपको अगर ये समझना है कि ये क्या होता है ये सारी चीज़ें, तो मेरा एक सोलर पैनल या सोलर सेल के ऊपर एक पूरा वैल्यू चेन एनालिसिस, उसमें आपको समझ आएगा कि वेफर क्या होता है, इनगॉट क्या होता है, पॉलीसिलिकॉन क्या होता है। तो पॉलीसिलिकॉन अभी वो इंपोर्ट करते हैं चाइना से और वेफर और सेल ये बनाने लग गए हैं, ठीक है। तो currently they are saying that हमारी ये चार गीगावाट की सोलर सेल और मॉड्यूल्स जो हैं करंटली बना रहे हैं, जो मेजरली यूएस में एक्सपोर्ट होता है, और इसकी कैपेसिटी दे आर प्लानिंग कि ये दस गीगावाट तक की हम बेसिकली पट करने वाले हैं। और विंड टर्बाइंस की अभी डेढ़ गीगावाट की विंड टर्बाइंस बना रहे हैं, उसकी भी आ, जो है वो फाइव गीगावाट करना है इनको मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी सेवन। तो काफ़ी एग्रेसिव प्लान्स हैं Adani ग्रुप के इन बेसिकली ओवरऑल अगर हम एक क्लीन एनर्जी या ग्रीन एनर्जी की जहाँ तक बात करें, प्रोडक्शन भी और उसमें एक इंटीग्रेशन भी, ठीक है। तो similarly like what Reliance is doing, Reliance is more focused on, वो प्रोडक्शन पे इतना इंपॉर्टेंस नहीं दे रहे, तो दे आर नॉट सेइंग कि हम सोलर सेल प्लांट लगाएंगे, दे आर सेइंग कि हम सोलर मॉड्यूल्स बनाएंगे, हाइड्रोजन ग्रीन हाइड्रोजन वगैरह पे ज़्यादा फोकस है। But Adani is more towards production as well as well as then this as well. तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग स्पेस है, तो थोड़ा हमें क्लोजली फॉलो करना चाहिए।
तो HDFC Bank जो है अब जो उसका जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट डेटा आया है, शेयर होल्डिंग जो पैटर्न आया है, ठीक है, तो वो सिर्फ पाँच basis point zero point zero five percent short है जो मॉर्गन स्टैनली ने एक अपना सेटअप किया है, मतलब उन थ्रेशोल्ड सेटअप किया है कि भाई हमारे इंडिसेस में HDFC Bank include हो सकता है, तो सिर्फ zero point zero five percent रह गया है उसका डिफरेंस। तो अब एक्सपेक्टेड है लोगों को कि भाई अब ये इंक्लूड हो जाएगा, क्योंकि एक एडजस्टमेंट फैक्टर का भी चक्कर है ऑफ पॉइंट फाइव, तो उसमें उसका भी कुछ उनका चक्कर है, तो लोगों का एक्सपेक्टेशन है कि ये एडजस्टमेंट फैक्टर शायद रिमूव हो जाएगा, ऐसी ऐसी बातें चल रही हैं, ठीक है। और अगर ये एडजस्टमेंट फैक्टर रिड्यूस होता है या हटता है तो 4.8 बिलियन डॉलर, चालीस हज़ार करोड़ के आसपास का इनफ्लो HDFC Bank में एक्सपेक्टेड है, फॉरेन इनफ्लो HDFC Bank में एक्सपेक्टेड है, ठीक है। तो ये चीज़ें इंटरेस्टिंग है, just wanted to tell you from HDFC Bank. और काफ़ी पॉजिटिवली चीज़ें आ रही हैं, आपको पता है मैक्वायर ने भी रिपोर्ट को 2000 का टारगेट दिया है, किसी ने 1700 का टारगेट दिया है, तो काफ़ी पॉजिटिवली थोड़ा सा चीज़ें हो रही हैं HDFC Bank के। Let's see how it often it goes. Voltas ने एक अपडेट दिया, उन्होंने कहा कि हम 35% sales growth करेंगे इन एफ वाई ट्वेंटी फोर, ठीक है, और 2 मिलियन यूनिट्स एसी के 2 मिलियन यूनिट उन्होंने बेचे, 20 lakh AC units they have sold, sold, they have said highest ever sale by ACs by any brand in a financial year in India, ठीक है, so that's what they have said. Overall अगर हम Q4 की बात करें तो उन्होंने कहा वॉल्यूम ग्रोथ 72% हुआ है हमारा एसी में, ठीक है, 72% का वॉल्यूम ग्रोथ। तो होपफुली अब देखते हैं रिजल्ट्स कैसे आते हैं, क्योंकि उनके बाकी जो बिजनेसेस हैं, ठीक है, वो थोड़े लॉस मेकिंग रहे हैं और उसकी वजह से थोड़ा सा इंपैक्ट हमेशा स्टॉक पर आया। But stock has done well in last one year on the expectation कि hopefully the past bad things are past, तो पुराना हो गया है, अब चीज़ें अच्छी होनी चाहिए। Let's see, बाकी ये नंबर्स जो हैं एटलीस्ट जो अपडेट्स आई हैं वो काफ़ी पॉजिटिव आई हैं। Maruti Suzuki के भी एक काफ़ी इंटरेस्टिंग कुछ कुछ नंबर्स दिए उन्होंने। उन्होंने कहा कि भाई हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि 2030 तक 8 लाख गाड़ियां जो हैं हम एक्सपोर्ट करेंगे 2030 तक। अभी कितनी करते हैं तो बताता हूं मैं। अभी उन्होंने कहा कि एफ वाई ट्वेंटी फोर में हमने 2.83 लाख कार्स जो हैं वो एक्सपोर्ट किए हैं इंडिया से, ठीक है, और हमारा एक्सपेक्टेशन है कि ये 3 लाख हो जाएंगी नेक्स्ट ईयर में, that's what they are saying. और उन्होंने कहा है कि ये हम सिर्फ, अ, 3 साल पहले, राइट, सिर्फ 1 लाख कार्स एक्सपोर्ट करते थे, अब वो 2.85 लाख कार्स हो गई है, ठीक है। तो again manufacturing make in India की काफ़ी सक्सेस स्टोरी दिखती है ये एक तरह से, ठीक है, कि मैन्युफैक्चरिंग हब जो है सुजुकी के लिए एक तरह से इंडिया को बनाने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। एंड they are saying कि 8 लाख हो जाएगा ये बाय एफ वाई थर्टी, तो अगेन काफ़ी बड़ा revenue I think from Maruti Suzuki perspective.
तो और इंटरेस्टिंगली 42% जो उनका 40% के आसपास ही मार्केट शेयर है और 42% ही उनका एक्सपोर्ट शेयर भी है। जितनी भी इंडिया में कार एक्सपोर्ट होती है उसमें से 42% कार जो है वो Maruti Suzuki की है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग नंबर जो हैं, आ, मतलब मुझे दिखे तो मेरे को लगा कि I should talk about it to you. ठीक है, that is all on the major news जो ऑब्वियसली वीकेंड है तो मार्केट्स थोड़ा सा कम रहती है न्यूज़ ओवरऑल, ठीक है। तो uh, ये सब मेजर न्यूज़ थी। uh, बाकी I just share image and then will start the knowledge section. If you don't have time you can skip this as well. तो अगेन ये एक ट्विटर पे someone share this and it was very interesting. एक पराग पारिख की वेबसाइट पे बेसिकली एक है और ये हम काफ़ी सारे अपने फाइनेंशियल प्लानिंग के सेशंस करते हैं जो जैसे अभी पूना में भी प्लान्ड है, तो इसमें हम काफ़ी बात करते हैं इस चीज़ की, विच इज़ बिगनर्स बायस, और वी कैन से कि, um, मतलब cost of delay in investing, क्योंकि बहुत बार ये चीज़ एक नॉर्मल है कि हम स्पेशली यंगर फोक्स कि हम ये सोचते हैं कि यार इन्वेस्टिंग करेंगे ना, स्टार्ट करेंगे। मतलब बहुत सारे मेरे ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जो मैं फाइनेंशियल प्लान्स बनाता हूँ, प्लान बना दिया, लेकिन इन्वेस्टमेंट स्टार्ट जो होता है ना बहुत टाइम में होता है, कभी-कभी मतलब सालों में लग जाते हैं कि I make a plan and then they I मतलब कई बार अपडेट्स होते हैं एक डेढ़ साल के बाद, दो साल के बाद फिर से डिस्कशन होता है तो पता चलता है कुछ भी नहीं हुआ। मतलब और नॉर्मली तीन से छः महीना आठ महीना इज़ नॉर्मल, छः छः महीने तक प्लान्स जो हैं वो इन्वेस्टमेंट नहीं स्टार्ट होते हैं। तो यहाँ पर एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, कॉस्ट ऑफ डिले, ठीक है। तो इसमें ये बहुत इंटरेस्टिंग, अगर आप if you can see the screen, but I will start कि अगर आप स्क्रीन नहीं देख रहे हो, काफ़ी सारे लोग जो हैं वो ऑफिस जाते हुए सुनते हैं ये, तो इसीलिए I just read it out ऐसे, ठीक है। कि दो फ्रेंड्स बताए हुए हैं, गौतम और सलमान, जो कॉलेज से निकले हैं, उन्होंने जॉब लिया है, ठीक है। तो गौतम जो है उस उन्होंने सेविंग स्टार्ट करी, उन्होंने three hundred rupees per month की जो है, अम, सेविंग स्टार्ट करी, ठीक है। और उन्होंने दस साल तक ये सेविंग की, ठीक है। और दस साल के बाद उनकी जो फैमिली वगैरह स्टार्ट हो गई, ही कुडंट सेव मनी, ठीक है। एंड, uh, तो उन्होंने बेसिकली ये सेविंग रखी, बट उन्होंने ये पैसा निकाला नहीं, उन्होंने वो रखा, ठीक है। बट जो, uh, सलमान है उन्होंने सेव नहीं किया दस साल तक, और उन्होंने वो जो पैसा है, uh, दस साल के बाद, uh, उन्होंने कहा कि उन्होंने मतलब उनकी सेविंग शुरू हो गई, थोड़ी सैलरी वगैरह बढ़ गई उनकी, वही तीन हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ उनकी सेविंग शुरू हुई, ठीक है। एंड उन्होंने लेकिन वो सेव जो है वो तीस साल तक किया, दस साल तक तो कुछ नहीं किया पहले दस साल, लेकिन उसके बाद जब उन्होंने स्टार्ट की तो तीस साल तक वो सेविंग की, three hundred rupees per month. और अगर हम ये दोनों मान लें कि इन दोनों ने टेन टेन परसेंट के रिटर्न मिले इनको, सपोज एक नॉर्मल कहीं भी डाला, हाइब्रिड फंड्स में डाला, ठीक है, तो दस दस परसेंट के रिटर्न मिले। तो सलमान जो है उन्होंने तीस साल तक करी, तो उन्होंने एक लाख, एक लाख आठ हज़ार रुपये उन्होंने टोटल इन्वेस्ट किए, सेव किए और इन्वेस्ट किए। जबकि गौतम ने सिर्फ छत्तीस हज़ार रुपये, क्योंकि उन्होंने दस साल के तीन सौ तीन सौ रुपये के हिसाब से पर मंथ सेविंग की थी, तो उन्होंने सिर्फ छत्तीस हज़ार रुपये सेव किए। बट उन्होंने पहले स्टार्ट किया, दस साल किया और फिर छोड़ दिया, और इन्होंने तीस साल तक किया।
तो एक ऑफकोर्स मतलब अगर आप देखोगे कि यार सलमान ने एक लाख आठ हज़ार रुपये इन्वेस्ट किए हैं, तीस साल तक इन्वेस्ट किए हैं, गौतम ने छत्तीस हज़ार रुपये ही इन्वेस्ट किए, दस साल किए, बट ठीक है उन्होंने रखे चालीस साल टोटल, राइट। तो बट फिर भी पैसा बहुत ज़्यादा दिया, राइट। लेकिन जब नंबर आया, अगर आप देखोगे टेन परसेंट के हिसाब से, तो गौतम को चालीस साल के बाद, ठीक है, आ, मतलब उसने दस साल इन्वेस्ट किया और तीस साल वेट किया, तो उसको मिले दस lakh fifty one thousand rupees, ten lakh fifty one thousand rupees. उनके उसके थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ वो टेन लाख फिफ्टी वन हो गए। और सलमान को वन लाख रुपीज़ इन्वेस्ट किया, छः लाख इक्कीस हज़ार रुपये मिले। तो ये चीज़ जो है ना, हम बहुत बार भूल जाते हैं। ये जो पावर ऑफ कंपाउंड, मैं वही बहुत बार लोगों से बोलता हूँ कि आपको एक चीज़ समझनी है कि हमारा ह्यूमन ब्रेन इसको कॉम्प्रीहेंड करने की कैपेसिटी ही नहीं है। जो एक्सपोनेंशियल कॉन्सेप्ट होते हैं ना, हमारे ह्यूमन ब्रेन को नहीं समझ आते हैं। तो जो पावर ऑफ कंपाउंडिंग, मैं बहुत बार लोगों को बोलता हूँ कि आठ दस साल रुको आप, फिर देखो, यू विल बी सरप्राइज। मतलब आई हैव, मेरी एक S I P two thousand nine से चल रही है, ठीक है, जो टू थाउजेंड ट्वेंटी वन की जो रैली आई ना, तो आई वाज लाइक कि यार ये क्या हो गया, इतना पैसा एकदम से, मतलब मैंने दस बारह साल में इतना पैसा इकट्ठा किया, थोड़ा थोड़ा पाँच पाँच, मतलब ऐसा कुछ बड़ी एस आई पी नहीं थी, सात आठ हज़ार रुपये की एस आई पी थी, वो करते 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 वो एक ही साल में डबल हो गया, ठीक है। तो मतलब बेसिकली द थिंग इज कि मैं आपको यही बोलता हूँ कि पावर ऑफ कंपाउंडिंग जो है ना, हम भूल जाते हैं, ठीक है। तो दस साल अगर आप जितना जल्दी इन्वेस्ट करेंगे, मतलब महीनों में भी, यू शुड नॉट वेट. मैं आपको यही बोलता हूँ कि इन्वेस्ट स्टार्ट करो, कम करना है कम से स्टार्ट करो, इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करो, ठीक है। हम जो हैं छोटे छोटे नंबर्स को भूल जाते हैं, हमें लगता है कि यार पाँच सौ हज़ार रुपये, दो हज़ार, पाँच हज़ार रुपये के क्या इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करूँ, थोड़ा रुक जाता हूँ, जब बीस पच्चीस हज़ार रुपये बचाऊंगा जब इन्वेस्ट करूँगा, पाँच हज़ार रुपये की कोई एस आई पी होती है क्या, तीन दो हज़ार रुपये की कोई एस आई पी होती है क्या, ऐसा मत सोचो, ठीक है। तो स्टार्ट करो अगर आप यंग हो, और अगर आप फोर्टीज़ फिफ्टीज़ में भी हो ना फ्रैंकली, तो भी अगर आपने इन्वेस्टमेंट नहीं किया है और इन्वेस्टमेंट का सोच रहे हो म्यूचुअल फंड में करना है, या मेरे से प्लान बनवा लिया या किसी और से प्लान बनवा लिया लेकिन इंप्लीमेंट नहीं किया, तो please don't do that, I am telling you, क्योंकि इट इज़ इंडियाज डेकेड। ये बहुत ज़्यादा इंडिकेटर्स आ रहे हैं, आई एम श्योर आप सब मॉर्निंग न्यूज़ सुन रहे हो, ये इंडिया का डेकेड है ये। तो next ten years we are going to create lot of wealth, तो प्लीज़ स्टार्ट इन्वेस्टिंग टुडे, ठीक है। तो आज हम वैसे भी नए फाइनेंशियल ईयर के फर्स्ट मंथ में हैं और काफ़ी सारे सब लोगों को मार्च वगैरह में अप्रेजल्स वगैरह भी समझ आ जाते हैं, तो आपको नई सैलरी वगैरह सब चीज़ें समझ आ गई, तो प्लीज़ इस चीज़ के ऊपर थोड़ा सा फोकस कीजिए, समझिए, बैठिए और इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करो। सोचो मत ज़्यादा, इन मतलब कुछ नहीं समझ, इंडेक्स फंड में स्टार्ट करो यार, मतलब ठीक है, नहीं तो एक नॉर्मल फ्लेक्सी कैप फंड्स में स्टार्ट करो, बट स्टार्ट करो, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो ये बिगनेस का बायस मत रखो कि बड़ा होऊंगा तो इन्वेस्ट करूँगा, बड़े ही लोग इन्वेस्ट करते हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो आप छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट में you will be surprised after few years कि यार मैंने वो इन्वेस्टमेंट स्टार्ट की थी, देखो कितना बड़ा पैसा हो गया वो। This is what I want कि टू अंडरस्टैंड कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। I seen in my life myself, I seen lot of investors like you जिनके साथ ये हुआ है, कि amazing wealth you will create. But आठ दस साल दो आप और फिर कंपाउंडिंग का इम्पैक्ट आप देखोगे ना तो यू विल बी, आप समझ नहीं आएगा आपको कि इतनी वेल्थ कहाँ से आ गई है। I am telling you this, ठीक है। Have a great time ahead दोस्तों, थैंक यू सो मच। अगर अच्छा लगे वीडियो तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा। Have a great time ahead, जय हिंद।